बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में। आज की इस वीडियो बहुत बड़ी अपडेट आई हुई है, आप देख सकते हैं। आपके लिए बहुत गुड न्यूज़ है जो आप बहुत दिनों से इंतजार जो कर रहे थे इस न्यूज़ का कि महात्मा ज्योति फुले रोहिलखंड यूनिवर्सिटी बरेली वालों के लिए एमजेपी वालों की बात करने वाला हूं, ठीक है। यहाँ देख सकते हैं 9/5/2022 की अपडेट है, लेकिन जो अपलोड यूनिवर्सिटी के साइट पर जो अपलोड हुई है वो आज हुई है, मतलब कि 10/5/2022 को। अब यहाँ देख सकते हैं कि इसमें जो प्राइवेट फॉर्म, जो प्राइवेट स्टूडेंट है उनके जो फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो गया है और कब तक होंगे मैं पूरी जानकारी दूंगा। यहाँ देख सकते हैं वो लगा है परीक्षा समिति के बैठक जो हुई थी 28/4/2022 को बैठक हुई थी और जिसमें आप संख्या नंबर 5 दे रखा है। इसके अनुसार उन्होंने कुछ निर्णय लिए गए थे और इस निर्णय में आपको सिंपल तरीके से यहाँ बता दूं, देखिए यहाँ कह रहा है जो स्नातक द्वितीय वर्ष और तृतीय वर्ष, ठीक है, और स्नातक के द्वितीय वर्ष के आवेदन प्रक्रिया कह सकते हैं पूर्व की भांति ही रखा गया है, मतलब जो पहले आवेदन किया करते थे वैसे ही रखा गया है, इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया है। और उन्होंने कहा इस वर्ष के स्नातक और स्नातक इस जो प्रथम वर्ष के आवेदन विश्वविद्यालय के द्वारा अन्य वर्षों के आवेदन पर पूर्व की भांति महाविद्यालय अनुमो कह सकते हैं अनुमोदित किए जाएंगे, ठीक है, पूर्व की भांति ही अनुमोदित किए जाएंगे। अब यहाँ कहा जा रहा है कि प्रथम वर्ष के आवेदन पत्र, ठीक है, अब यहाँ प्रथम वर्ष की भी बात कर रहा है यहाँ लोग। अब यहाँ मैं आपको डिस्कस करूंगा पूरे, पहले लास्ट तक बन रही है। यहाँ बोला गया है कि जो व्यक्तिगत श्रेणी के आवेदन पत्र विश्वविद्यालय की वेबसाइट इस पर आपको उपलब्ध हो जाएंगे, ठीक है, या फिर आप इस पर जाकर भी देख सकते हैं M M J P R U I U M S dot in पर जाएंगे तो भी उपलब्ध होंगे। और छात्र यहाँ कह रहा है छात्र निर्धारित समय शुल्क और डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड से जमा कर सकते हैं। यहाँ जो प्राइवेट स्टूडेंटों के जो प्राइवेट फॉर्म फिल होने की बात की जा रही है, तो आप देख सकते हैं परीक्षा जो आ, कह सकते हैं परीक्षा जो फॉर्म आपकी जो प्राइवेट स्टूडेंटों के परीक्षा फॉर्म जो फिल होंगे वो 10/5/2022 से स्टार्टिंग हो जाएंगे, मतलब कि आज से स्टार्टिंग होंगे और भरने की जो अंतिम तिथि होगी वो 25/5 होगी। और आप कह सकते हैं जो आवेदन आपने भरा है जमा उसकी उसकी जो शुल्क जमा करने की 27 तारीख होगी, ठीक है। और महाविद्यालय तथा और शुल्क जमा करके आवेदन पत्र को महाविद्यालय में जमा करने की तिथि कितनी है, 27 है, 27/5/2022 है। और वही को विश्वविद्यालय जो महाविद्यालय होते हैं उनको आवेदन पत्र देगा। जो सत्यापन करने अगर कोई दिक्कत है सत्यापन करने की जो डेट है वो 28/5/2022 रखी गई है। तो आप देख सकते हैं अभी तक आप अब देखो सबसे बड़ी बात है कि आप प्राइवेट फॉर्म फिल करना चाहते हैं, आप प्राइवेट एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप आज ही आज से 25 तारीख तक आवेदन कर सकते हैं। 27 तारीख तक के आप अप्लीकेशन जो आपकी आवेदन किया है उसकी फीस जमा कर सकते हैं। यहाँ फीस मेंशन नहीं की गई है कि कितनी फीस कटेगी। तो प्राइवेट फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो गए हैं तो आप आज ही कर दीजिए। तो देखते हैं प्राइवेट फॉर्म फिल कहाँ से होंगे। पहले वेबसाइट पर जाते हैं। वेबसाइट पर जाने के लिए सबसे पहले आपको एक गूगल क्रोम पे जाना होगा और वहाँ सर्च करना होगा सिंपल तरीके से। आप क्रोम है, कोई भी ब्राउजर है आप जिसको चला रहे हैं, उस पर आप Paper Hacker सर्च करिएगा। सबसे पहले क्या करेंगे बेटा, Paper Hacker.
देखो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, ठीक है, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। Paper hacker dot in search करेंगे हम लोग, paper hacker dot in search करेंगे तो इस तरीके से खुलेगा। अब ये साइट इस तरीके से खुलेगी, आप देख सकते हैं paper hacker dot in की। आप नीचे जाएंगे और यहाँ देखेंगे, नीचे जाने के बाद में यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। BA Bsc Bcom के आप स्टूडेंट हैं तो हमारे नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं जो आपके एग्जाम होने वाले हैं, यही आएगा, बाकी कुछ नहीं और नहीं देखना। आप देख सकते हो यहाँ जो यहाँ लिखा है देखो यूपी ऑल यूनिवर्सिटी लिखा है ना, यूपी ऑल यूनिवर्सिटी। आप यूपी में पढ़ती है MJPRU Rohilkhand university, तो आप यूपी से हैं तो यूपी वाले पर टच करना है। और यहाँ नीचे जाएंगे आप देख सकते हो MJPRU Rohilkhand university Bareilly ये लिखा है, ठीक है। और गोरखपुर यूनिवर्सिटी, जितनी भी यूनिवर्सिटी है यूपी के पॉपुलर वो यहाँ दे रखी है, बाकी नीचे डाल रखी है। तो आपको यहाँ MJPRU पर जाना है। MJPRU पर जाने के बाद में आपको नीचे जाना है और आप यहाँ देखेंगे, आप देखिए आप आप सिलेबस डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस यहाँ पर टच करना है, सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं। टाइम टेबल यहाँ से डेली जो अपडेट आती है वो यहाँ से देखेंगे। एडमिट कार्ड यहाँ से डाउनलोड करेंगे। हम एडमिशन लेना चाहते हैं तो यहाँ देखो लिखा है UG PG online admission form और एक्स फॉर्म यहाँ से भरेंगे, तो हमें यहाँ से टच करना है। इस पर टच करेंगे तो एक इस तरीके से साइट खुलेगी, या फिर आप यहाँ होम पेज पे जा सकते हैं, यहाँ पे ना यहाँ अपना रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर डाल सकते हैं, या फिर इसको ना डालने के बाद में यहाँ सिंपली होम पेज पे जाइएगा, होम या ऊपर लिख रहा है कोने पे। अब यहाँ देख सकते हैं यहाँ main ex private exam form online, तो आप प्राइवेट स्टूडेंट है, एक्स फॉर्म भरना चाहते हैं, मैन एग्जाम, तो यहाँ टच करेंगे। यहाँ टच करने के बाद में यहाँ आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा और यहाँ अपनी मम्मी या फिर पापा का नाम या फिर रोल नंबर भी डाल सकते हैं, ठीक है। तो दोनों से आप फील कर सकते हैं। जैसे कि मैं एक रोल नंबर यहाँ मेंशन करके दिखाता हूँ किस तरीके से खुलता है, ठीक है। जस्ट मोमेंट रुकेंगे बस। उसके बाद में आपको देखिए आप जैसे ही डालेंगे, आप ये रोल नंबर और ऊपर रोल नंबर डालेंगे और नीचे अपना क्या डालेंगे, नीचे आपको सिंपल तरीके से डालना होगा अपने पिताजी का नाम या मम्मी का नाम, जो मैंने फॉर्म दिखाया था, ठीक है। आपको उसके बाद में इस तरीके की फाइल खुलेगी, आप देख सकते हैं। इसमें आपको पर्सनल डॉक्यूमेंट्स, पर्सनल डिटेल्स के बारे में, एड्रेस डिटेल्स, डॉक्यूमेंट और एग्जाम फॉर्म यहाँ फिल करना होगा। तो आपको सबसे पहले आपको देखो यहाँ नाम है, वो आपको नाम चेंज करने के लिए नहीं मिलेगा, और वहीं आप पिताजी का नाम और मम्मी जी का नाम आप चेंज नहीं करेंगे। यहाँ अपना आधार नंबर डाल सकते हैं यदि आपका आधार नंबर है तो। अब आधार नंबर यहाँ जरूरी कर दिया गया है कि आप आधार नंबर जरूर डालेंगे। यहाँ देख सकते हैं मैं आपको सारी डिटेल दिखा रहा हूँ, आप इंडियन है, ठीक है। अपने यहाँ डेट ऑफ बर्थ डालेंगे और यहाँ सकते हैं जेंडर आप चूज करेंगे, सब जेंडर, ठीक है, मेल या फीमेल जो भी हैं आप, मेल हैं फीमेल हैं। और यहाँ आप देख सकते हैं आप ओबीसी के अंतर्गत आते हैं, ठीक है, कैटेगरी आप चूज करेंगे यहाँ, ठीक है, सब कुछ यहाँ दे रखा है। आप देख सकते हैं यहाँ, यहाँ देखिए ओबीसी के अंतर्गत आते हैं, ओबीसी डालना है तो ये जो भी आपको भरना है यहाँ भर सकते हैं, यदि नहीं भरना है तो यहाँ छोड़ भी सकते हैं। यहाँ देख सकते हैं हिंदू है मुस्लिम है, आप वो डाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ आप स्टेट डाल सकते हैं, कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं, तो मैं उत्तर प्रदेश से करता हूँ। इस तरीके से आपको सब कुछ डालना पड़ेगा। और यहाँ डालने के बाद में यहाँ देख सकते हैं फिजिकल डाल सकते हैं, यहाँ कुछ और फालतू करने की जरूरत, इंडियन है आप, ये है, यहाँ यूजी कर रहे हैं और ये सब कुछ आपको यहाँ कुछ भरने के लिए नहीं मिलेगा। यहाँ आप सब्जेक्ट चूज कर सकते हैं, कोई दो सब्जेक्ट आपको डालना होता है। यहाँ देखिए तीन या इकोनॉमिक्स हिंदी पॉलिटी है, आप दो सब्जेक्ट ही चूज करेंगे, कोई और ज़्यादा नहीं करेंगे। जो भी आपका दो सब्जेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि इकोनॉमिक्स कर लिया और दूसरा हिंदी या फिर हिंदी लिटरेचर या पॉलिटी है, तो पॉलिटी को चेंज कर लेते हैं। ये दो हमने यहाँ जो सब्जेक्ट देखना होता है, यहाँ आप देख सकते हैं आप BA सेकेंड ईयर आपने कर रखा है और यहाँ देख सकते हैं आप MJPRU से करा है, नहीं यहाँ देखो आपसे पूछ रहा है बोर्ड कौन सा है, यूनिवर्सिटी कौन सी है, MJPRU है। यहाँ आप कॉलेज का अपना नाम रख देंगे, जो भी आपका कॉलेज है। यहाँ आपने कब किया है, पासिंग, आप पासिंग ईयर कौन सा है, तो आप कहेंगे जो अभी हाल ही में जो पासिंग ईयर हुआ है वो है जैसे कि 2021 कह सकते हैं। उसके बाद में यहाँ आपके सामने यस या नो का प्रमोशन, इस प्रमोट आप हुए हो या नहीं, तो आप नो लगा दीजिए कि मैं प्रमोट नहीं हुआ हूँ। रोल नंबर वगैरह आप डाल सकते हैं, यहाँ रोल नंबर डालने के लिए बोल रहे हैं तो आप रोल नंबर और मार्कशीट वगैरह का सबको डाल दीजिएगा। यहाँ उसके बाद में आपको क्या करना है, हाई देखो यहाँ 10th का रोल नंबर डालना है और 10th की मार्कशीट नंबर डालना है, ये कंपलसरी कर दिया गया है। यहाँ पासिंग ईयर आपका 10th कब किया गया था वो आपको यहाँ डालना है। इतने डालने के बाद में आप देखो एड्रेस डिटेल्स पे जाएंगे, एड्रेस डिटेल्स इस टाइप की दिखाई देगी, आप देख सकते हैं। तो आप यहाँ पूरा सब कुछ मेंशन करेंगे। मैं आपको बता दूं यहाँ जैसे कि अपने एड्रेस डालेंगे, यहाँ आप एड्रेस तो जिला बरेली जो भी डालना है आपको, जो भी है पिन कोड वगैरह वो आप डाल सकते हैं। यहाँ एक बार सेम टू ऐप पर टच कर देना, मतलब कि यहाँ सेम टू सेम हो जाएगा आपका जो भी ऊपर भरोगे। बस इसके बाद में आपको सेव करते रहना है, नेक्स्ट कर दिया, यहाँ आपको सेव करते रहना है। सेव का जो ऑप्शन आ रहा है इस पर सेव करते रहना है भरने के बाद में। उसके बाद में आपको डॉक्यूमेंट यहाँ डालना पड़ेगा, जैसे कि आपको सबसे पहले आपका फोटो डालना पड़ेगा। देखो यहाँ दे रखा है upload the passport size photo, एक फोटो पड़ेगा। उसके बाद में यहाँ बोला गया अपलोड your signature, आपके सिग्नेचर यहाँ पड़ेंगे, अपलोड करेंगे। साथ ही साथ अपलोड हाई स्कूल मार्कशीट और अपलोड इंटरमीडिएट मार्कशीट, आपको हाई स्कूल और इंटर की मार्कशीट भी आपको अपलोड करना यहाँ निश्चित कर दिया गया है। उसके बाद में डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद में यहाँ से सेव कर देंगे। सेव करने के बाद में यहाँ एग्जाम फॉर्म पे जाएंगे। एग्जाम फॉर्म इस तरीके से खुलेगा आपका, देख सकते हैं। यहाँ आपका कुछ आप जो भी इस तरीके से पूरा खुलेगा जो भी आपने भरोगे यहाँ। और यहाँ आप देख सकते हैं नीचे जाने के बाद में यहाँ आप फ्यू कह सकते हैं वेरीफाई आप पेपर कर सकते हैं। आप कोई पेपर जो भी आप चूज करना चाहते हैं, जैसे कि मेरे पास जो भी आप चूज करोगे वही आपका यहाँ भरा जाएगा। हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स वगैरह, और देख सकते हैं मेथड्स यहाँ कुछ दे रखा है, थ्योरीज, तो पेपर के कोड है आप देख सकते हैं। एनवायरमेंटल साइंस जिसका आ रहा है वो आप यहाँ क्लिक कर सकते हैं। एनवायरमेंटल साइंस का दोबारा से पेपर दे सकते हैं। बस इतना आपको देख सकते हैं। पॉलिटिकल साइंस के तीन पेपर होंगे, हिंदी के तीन और इकोनॉमिक्स के भी आपके तीन पेपर होने वाले हैं। तो ये सबसे बड़ी चीज आपकी हिस्ट्री इकोनॉमिक्स है या फिर कौन सी इकोनॉमिक्स है, दो टाइप की इकोनॉमिक्स होती है, आप कौन सी यहाँ चूज करना चाहते हैं। तो इस तरीके से आपको पूरा फॉर्म फिल कर देना है। तो ये ही आज की जानकारी। आज की कैसे लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देंगे और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करना है। मैंने आपको पूरी डिटेल बता दी कि प्राइवेट फॉर्म को आप कैसे फिल करेंगे। बाकी मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।